अगर आप एक कमजोर छात्र हैं और आप सोच रहे हैं कि हमसे डीएलएड का एंट्रेंस एग्जाम नहीं निकल पाएगा, तो ये बहुत बड़ा बेवकूफी है, क्योंकि डीएलएड वालों को भी जरूरत है, यानी कॉलेज को भी जरूरत है कि आप उसमें एडमिशन लें, इसलिए आराम से एग्जाम दीजिए और ये एग्जाम आपसे एक बार में निकलेगा। इस तरीके को जरूर अपना लीजिए। पांच नंबर, तीन नंबर, छह नंबर, आठ नंबर का अंतर होता है और उसी को आप अगर मैनेज कर लेते हैं तो आप भी टॉपर बन सकते हैं, यानी कि आपको सरकारी कॉलेज मिल सकता है। प्राइवेट अगर चाह रहे हैं तो आपको कुछ सोचना ही नहीं है, बस ऐसा करिए निकल जाएगा। सरकारी के लिए क्या करना पड़ेगा बताते हैं। सरकारी के लिए आपको रीजनिंग पे ध्यान नहीं देना होगा अगर सरकारी कॉलेज चाह रहे हैं तो। नमस्कार दोस्तों, Anand Study Online चैनल में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो बहुत सारे छात्र छात्राएं कंफ्यूज हैं कि हमसे इस बार का 2024 का डीएलएड का परीक्षा शायद नहीं निकलेगा, यानी कि प्रवेश परीक्षा जो लिया जा रहा है आपका एग्जाम पैटर्न यहाँ पे है और सिलेबस यहाँ पे, इस सिलेबस को हम लोग शायद नहीं निकाल सकते हैं और कहीं ना कहीं डीएलएड हमसे नहीं होगा तो क्या करेंगे ये जान लीजिए। अगर नहीं होगा तो फिर अगले साल ही आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक साल आपका लेट हो जाएगा सेशन, फिर आपका सेशन बढ़ जाएगा, ठीक है। अभी का जो सेशन आपका चलेगा, अगर आप डीएलएड में एडमिशन ले लेते हैं तो 24 और 26 का चलेगा और बहुत बड़ा चीज नहीं है कि आप इसका रिटर्न एग्जाम को निकाल लेंगे तो बहुत बड़ा काम कर देंगे, और इतना ज्यादा टेंशन लेने का भी आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन जो पूछा जाएगा वो इसी आधार का रहेगा कि आप उसको निकाल लें। एक बात ध्यान रखिएगा, जितना जरूरी आपको है कि आप डीएलएड करें, उतना जरूरी बिहार में जितने भी कॉलेज हैं डीएलएड वाले, वो चाहे प्राइवेट है चाहे सरकारी है, उनको भी आपका जरूरत है। कॉलेज खाली नहीं जाएगा, सीट जाएगा ही वहां पे, लड़का वहां पे पहुंचेगा ही, एडमिशन लेगा ही, तो फिर उनको फायदा कैसे होगा? वो भी तो चाह रहे हैं कि मेरे पास एडमिशन हो, कॉलेज में लड़के आए। लेकिन कुछ क्राइटेरिया है, जैसे कि आपको प्रवेश परीक्षा पहले निकालना पड़ेगा, यानी कि फॉर्म भर दिए हैं आप या भर रहे हैं तो प्रवेश परीक्षा आपका इस सिलेबस पर लिया जाएगा। और इसको कैसे हम निकाल लें, बहुत ज्यादा पढ़ने का जरूरत नहीं है। हो सकता है कि आप कहीं से भी हो, किसी गांव से भी बिलोंग कर रहे हो और आपको डर लग रहा हो कि मतलब क्या सिलेबस होगा, क्या पैटर्न होगा, हमको तो कुछ पता भी नहीं है, पहली बार हम एग्जाम को देंगे। और आपको यह भी बता देते हैं कि इस बार जितने लोग इस एग्जाम को देने वाले हैं बिहार डीएलएड का प्रवेश परीक्षा को, और जितने लोग एडमिशन वाले हैं, एडमिशन लेने वाले हैं, इस बार रिकॉर्ड टूट रहा है, ठीक है। पहले का जितना भी रिकॉर्ड है टूट रहा है, इसलिए क्योंकि अब पहले के अपेक्षा बहुत सारे लोग डीएलएड और बीएड करने के लिए आ चुके हैं। क्यों आ चुके हैं आपको भी पता है कि रेगुलर वैकेंसी को देख करके सरकारी टीचर बीपीएससी के द्वारा लिया जा रहा है, थोड़ा सा वैल्यू बढ़ा दिया गया है और सैलरी भी बढ़ा दिया गया है और शेड्यूल कर दिया गया है सब चीज को, तो थोड़ा सा लोग ज्यादा आ रहे हैं। इस कारण से सिलेबस पर यही प्रभाव पड़ेगा कि आपको देखने के लिए मिलेगा कि हर चीज का कट ऑफ क्या होगा ना, थोड़ा सा हाई जाएगा। क्यों जाएगा? क्योंकि लड़के ज्यादा हैं, जहां पे कंपटीशन टफ होता है, जहां पे कंपटीशन ज्यादा होता है, मैक्सिमम लोग फॉर्म भरते हैं, तो थोड़ा सा क्या होता है, कट ऑफ पे प्रभाव पड़ता है। इसलिए आपको डर लग रहा होगा कि क्या हम इस साल डीएलएड कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। तो कुछ तरीका है, कुछ तरीका है, उसको आप अपना लीजिएगा। तो प्राइवेट कॉलेज में तो हो ही जाएगा, और हो ना हो आपका सरकारी कॉलेज में भी एडमिशन हो जाए, थोड़ा सा आप अच्छे से पढ़िएगा तो। और एक बात आपको हम बताते हैं, कि एक टॉपर होता है, ठीक है, एक होता है उससे थोड़ा सा नीचे मतलब ज्यादा पढ़ने वाला, एक होता है नॉर्मल पढ़ने वाला और एक होता है बिल्कुल नहीं पढ़ने वाला, ठीक है। जो टॉपर होता है और जो पढ़ने वाला होता है उसमें बहुत ज्यादा का अंतर नहीं होता, पांच नंबर, तीन नंबर, छह नंबर, आठ नंबर का अंतर होता है। और उसी को आप अगर मैनेज कर लेते हैं तो आप भी टॉपर बन सकते हैं, यानी कि आपको सरकारी कॉलेज मिल सकता है। सरकारी कॉलेज मिलना, बहुत लोग चाहते हैं कि मिल जाएगा तो संस्था में निपट जाएंगे, मतलब कम पैसा में ही मेरा डीएलएड हो जाएगा। लेकिन याद रखिएगा आपको 90% या 80% अटेंडेंस भी वहां पे मेंटेन करना होगा, पढ़ाई भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए। और प्राइवेट कॉलेज वाले जितने हैं, पैसा भले ही अधिक लगता है लेकिन टेंशन फ्री रहते हैं, पढ़ाई वहां नहीं होता है, मतलब कि एवरेज मार्किंग होता है, ठीक है, और नंबर दे ही दिया जाता है, पास वो भी करते हैं, और डिग्री दोनों का बराबर होता है। हम ये नहीं बोल रहे हैं कि प्राइवेट कॉलेज अच्छा है और सरकारी कॉलेज खराब है, चाहे सरकारी अच्छा है प्राइवेट खराब है। हम ये बोल रहे हैं कि आपके सुविधा के अनुसार जो अच्छा आपके लिए है वही आपके लिए बेस्ट है। तो टेंशन या तनाव में नहीं रहना कि हमको वो चाहिए वो बहुत अच्छा है और ये बहुत खराब है, ऐसा कुछ नहीं है, लगभग सेम है, दोनों में अंतर है, बता चुके हैं अदर वीडियो में। आइए अभी शुरुआत करते हैं आपका बिहार डी.एल.एड Entrance exam के लिए जो सिलेबस होने वाला है और इसको एक कमजोर छात्र कैसे निकाल सकता है ताकि वो अपना आगे का पढ़ाई जारी रख सके, यानी दो साल का जो कोर्स कर सके। तो ध्यान दीजिएगा, एग्जाम पैटर्न और एग्जाम सिलेबस पे आप लोग का डिसाइडेड है। सबसे पहले बताते हैं कि आपका जो एग्जाम होगा, एंट्रेंस एग्जाम जो होगा आपका डीएलएड का, वहां पे कितने प्रश्न पूछे जाएंगे और कौन कौन से चैप्टर यानी कौन कौन से टॉपिक से आएंगे। देखिए, पहला जो आपका पूछा जाएगा वो हिंदी होगा या उर्दू, मतलब कि हिंदी या उर्दू में जो भी आप चुनते हैं वहां से प्रश्न आएगा, मतलब दोनों नहीं समझिएगा, दोनों में से कोई एक ही आपको चुनना होगा, उससे 25 क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा। दूसरा आपका हो जाएगा मैथ का। मैथ यानी कि जो आप गणित पढ़ते हुए आ रहे होंगे, टेंथ क्लास तक जो गणित आप पढ़े हैं नॉर्मल, वो चाहे नंबर सिस्टम हो, चाहे आपका अर्थमेटिक हो या एडवांस मैथ हो, ये सबसे मिला करके और ज्यादा पोर्शन आपका अर्थमेटिक से ही पूछता है, नॉर्मल क्वेश्चन पूछता है, 25 क्वेश्चन मैथ से आता है, ठीक है। तीसरा अगर हम बात कर लेंगे तो वो आपका हो जाएगा जीके जीएस और करंट अफेयर से भी क्वेश्चन आता है, करंट अफेयर से कम आता है, जीके जीएस से अगर मिला लेंगे तो 40 क्वेश्चन यानी कि 20 क्वेश्चन इससे 20 क्वेश्चन इससे आता है, ठीक है, ये समझ गए। अगर चौथा का बात कर लें हम लोग तो इंग्लिश से क्वेश्चन पूछा जाता है, जनरल इंग्लिश यानी कि सामान्य इंग्लिश आप इसको बोल सकते हैं। ये होता है ग्राम ग्रामर पूछता है, ठीक है, ग्रामर पूछेगा जो कि आपका कितना नंबर का पूछेगा, 20 नंबर का पूछेगा। और पांचवा हो गया आपका रीजनिंग का। रीजनिंग में आपका वर्बल नॉन वर्बल दोनों है, नॉर्मल रीजनिंग ही पूछता है, रीजनिंग ऐसे भी आसान होता है और देखिए कितना कम क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन मात्र इससे पूछ रहा है। तो पांच सब्जेक्ट से आपका एग्जाम होगा जिसमें Hindi, math, GK, GS, current affairs एक ही में है, इंग्लिश हो गया, रीजनिंग हो गया, मिलाकर के आपका कितना नंबर का हो गया, तो 120 क्वेश्चन 120 नंबर 120 मार्क्स का आपका पूछा जाएगा। कितना क्वेश्चन, 120 क्वेश्चन 120 नंबर का। तो प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का है, तो एक नंबर का है। अगर हम यहाँ पे अब बात करते हैं कि इसको निकालने के लिए हमको क्या स्ट्रेटजी अपनाना होगा, मतलब हाई स्कोर हम कैसे कर सकते हैं और प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज कैसे हमको मिल सकता है। देखिए ध्यान दीजिए, सिंपल से आपको बता रहे हैं, जितने भी कमजोर छात्र हैं, जो टॉपर हैं वो तो कर ही लेंगे मैनेज, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिनको डर लग रहा है कि कैसे होगा, ध्यान दीजिए, ये पांच में से ध्यान दीजिएगा, ये पांच सब्जेक्ट में से तीन सब्जेक्ट को आपको सेलेक्ट करना है। तीन सब्जेक्ट वो होगा जिसमें आपका इंटरेस्ट भी ज्यादा होगा, जो आप पहले से पढ़े भी ज्यादा होंगे, या वैसा सब्जेक्ट जिसको आप अभी से भी दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीना, बीस दिन में तैयार कर सकते हैं। वो तीन सब्जेक्ट आपको चुनना है। वो तीन सब्जेक्ट कोई भी हो सकता है। यानी कि अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि हिंदी आसान है, अभी तक तो हम नहीं पढ़े हैं, लेकिन इसको हम दस दिन में कवर कर सकते हैं। है ही क्या हिंदी में? व्याकरण है, समास है आपका, अपोजिट वर्ड यानी कि आपका विलोम शब्द हो गया, पर्यायवाची शब्द हो गया, समास हो गया, संज्ञा हो गया, सर्वनाम हो गया, विशेषण हो गया, रिक्त स्थान की पूर्ति हो गया, यही सब तो है। इसको हम दस दिन के अंदर पूरा निपटा देंगे, हिंदी खत्म कर देंगे। तो बहुत अच्छा है, आपका एक सब्जेक्ट क्लियर हो गया, यानी कि आप समझ पाए कि हिंदी हमसे हो जाएगा। उसी प्रकार से जो उर्दू ले रहे होंगे उनके लिए भी हम बता रहे हैं, ठीक है, उर्दू लेंगे उसके लिए भी। अब उसके बाद आप बोलेंगे दूसरा, हम बोलेंगे कि दूसरा सब्जेक्ट आपको चुनना है, पहला तो आपका हो गया। हो सकता है कि आप दूसरा बोलेंगे रीजनिंग को, रीजनिंग बोलेंगे, ये थोड़ा सा कम वेटेज का है क्योंकि वेटेज पता चलता है किससे, नंबरिंग से, कितना नंबर हमको किससे मिल रहा है। तो रीजनिंग अगर आप सेलेक्ट कर रहे हैं तो हो सकता है कि थोड़ा सा कम मार्क्स यहाँ पे, लेकिन फिर भी लेकर के चलते हैं। देखिए रीजनिंग अगर आप चुनते हैं तो इसमें से दस क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें से आठ नौ तो आप बनाएंगे ही, ऐसे भी बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब बोलेंगे आपको तीसरा चुनने के लिए, तो तीसरा आप चुनिएगा किसको, तो इंग्लिश या मैथ या जीके जीएस में से आप क्या करेंगे, ज्यादा मार्क्स वाले को पकड़ना पड़ेगा, क्योंकि आप कम मार्क्स वाले को पहले ही चुन चुके हैं रीजनिंग को, दस नंबर। रीजनिंग आसान है लेकिन क्वेश्चन भी तो कम पूछ रहा है। यहां पर आप बहुत अच्छा किए चुन करके हिंदी को या उर्दू को चुने, बहुत अच्छा किए, पच्चीस नंबर का है, लेकिन रीजनिंग को जो चुने वो मात्र दस नंबर ही पूछा जाएगा, तो एक बड़ा तो चुनना पड़ेगा आपको। अगर आप मैथ और जीके जीएस में से जीके जीएस करंट अफेयर्स को चुन रहे हैं जो कि चालीस नंबर का है, तो आप ध्यान दीजिए यहाँ पे कि पच्चीस यहां से आ गया, ठीक, पच्चीस यहां से आ गया। अगर आप रीजनिंग को चुने तो दस यहां से आ गया लगभग। उसके बाद देखेंगे यहां से जीके जीएस करंट अफेयर्स में मिला के चालीस आ गया, तो कितना होता है ये, पांच होता है, चार एक पांच छह, मतलब चार एक पांच दो सात होता है, ठीक है, पचहत्तर नंबर। पचहत्तर में से अगर आप साठ भी ले आते हैं, पंद्रह नंबर हम माइनस कर दिए तीनों को मिला करके, और सिर्फ वही माइनस नहीं किए, आपका हम मैथ भी छोड़ दिए, इंग्लिश भी छोड़ दिए, मतलब कि ये दोनों आप कम भी बनाइएगा। और एक बात आपको हम बता देते हैं कि यहाँ पे निगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर निगेटिव मार्किंग नहीं है, आपको बोले कि हिंदी और जीके जीएस और रीजनिंग को पढ़ के जाना, तो इसका मतलब ये नहीं बोले कि इंग्लिश और मैथ के क्वेश्चन को बनाना ही नहीं है, बनाना है, रंग करके आना है। और इंग्लिश मैथ का क्वेश्चन मिला देंगे तो पैंतालीस नंबर होता है, पैंतालीस में से ऐसे भी आप रंग देते हैं एबीसीडी करके कुछ भी रंग देते हैं पैंतालीस क्वेश्चन को, तो कम से कम बीस क्वेश्चन तो उसमें सही होना ही है, पंद्रह तो सही होना ही है, तुक्का भी लगा देंगे फिर भी, तो साठ और पंद्रह कितना हो जाएगा, पचहत्तर। तो करीब करीब आप सरकारी कॉलेज के नजदीक भी पहुंच सकते हैं ये फॉर्मूला अपना करके। और प्राइवेट तो मतलब सोचिए ही मत, प्राइवेट तो आपको अच्छा अच्छा कॉलेज जो आप फर्स्ट चॉइस में देंगे वो आपको मिल सकता है।
ठीक है, समझ रहे हैं मेरा बात को। फर्स्ट चॉइस में जो देंगे वो मिल सकता है प्राइवेट, हो सकता है कि थोड़ा सा और आप स्कोर कर दिए तो सरकारी भी आपको प्राप्त हो सकता है। किस स्ट्रेटजी के साथ? तो पांच सब्जेक्ट में से हमको किसी तीन को चुनना है और तीन में आपका दो तो बहुत आसान आप चुन लिए, हिंदी को रीजनिंग में जिसमें मात्र दस पंद्रह दिन पढ़िएगा ये दोनों कवर हो जाएगा आपका। इतना इजी क्वेश्चन पूछता है प्रवेश परीक्षा में खास करके, ठीक है, इतना पूछता है आपको। मैं जीके जीएस पे थोड़ा सा करना पड़ सकता है, जीके जीएस में चालीस क्वेश्चन, और आपको इसके लिए हम गाइड भी निकलवा दिए हैं, गाइड भी आपके पास हम दे दिए हैं, बहुत सारे लोग को बता दिए हैं, परचेज भी कर लिए हैं। यहाँ पे अग्रवाल एग्जाम कार्ड का गाइड लग करके आपका आ रहा होगा, ठीक है। ये गाइड आपको क्या करेगा, इसका आपको हम दिखा देते हैं, फोटो भी दिखा देते हैं। यहाँ पे देखिए इसका फोटो है, ये बुक है आपका, पूरा बुक है, इसका आप अध्ययन किए होंगे या कर रहे होंगे तो बहुत अच्छा है साथ में। तो इसी प्रकार से पढ़िएगा, जैसे आपको बताया स्ट्रेटजी, इसी प्रकार से इस गाइड को पढ़ते हैं। तो अग्रवाल एग्जाम कार्ड की तरफ से बिहार डी.एल.एड के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा संपूर्ण स्टडी बुक है, जो कि आपका पूरा आपके सिलेबस पे दो सौ पचास अध्यायवार महत्वपूर्ण प्रश्न दिए गए हैं, जो कि आपके पूरे सिलेबस पर आधारित है। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में हमेशा दे दिए हैं आपका, आप जाकर के वहां से परचेज कर सकते हैं, ऑनलाइन या ऑफलाइन भी जहां मिलता है वहां से परचेज कर सकते हैं, ऑनलाइन आपके पास उपलब्ध है। तो इसका हम बता दिए थे आपको, उसे ही पढ़ना है। और किसी बुक से भी अगर आप पढ़, बुक भी आपको हम बताए थे पिछला वीडियो में, बुक भी बताए। देखिए बुक, गाइड और प्रैक्टिस सेट तीनों अलग अलग चीज है, आपको जिसका जरूरत है वो आप परचेज करें, ठीक है। गाइड हो गया आपका, एक संपूर्ण जानकारी संक्षिप्त में आपको दे दिया गया है। बुक हो गया वैसा चीज जो कि आप डीपली जाना चाहते हैं, जीके जीएस बहुत कमजोर है तो बुक लीजिए और बुक से पढ़ना शुरू करिए, और गाइड भी रखिए और प्रैक्टिस सेट भी। प्रैक्टिस सेट क्या है वो आपको बताएगा कि आप कहाँ सही हैं, कहाँ गलत है, कितना आपको याद है, कितना आप भूल रहे हैं, वहां पे जांच सकते हैं ना। तो ये सब चीज अलग अलग होता है, इसलिए अलग अलग वीडियो में आपको बुक भी बताते हैं, गाइड भी बताते हैं। वो आप अपने एनर्जी के आधार पर, अपने कॉन्फिडेंस के आधार पर, अपने नॉलेज के आधार पर आप चुन सकते हैं कि आपके लिए अभी क्या जरूरी है, है ना। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि इसमें अलग बताया, उसमें अलग बताया, तो आपका ये कंफ्यूजन हम दूर कर दिए। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, तो तीन सब्जेक्ट का जो फॉर्मूला हम बताए आपको, ये कर दीजिएगा, आपका डीएलएड एग्जाम निकल जाएगा। प्राइवेट अगर चाह रहे हैं तो आपको कुछ सोचना ही नहीं है, बस ऐसा करिए निकल जाएगा। सरकारी के लिए क्या करना पड़ेगा बताते हैं। सरकारी के लिए आपको रीजनिंग पे ध्यान नहीं देना होगा। अगर सरकारी कॉलेज चाह रहे हैं तो प्राइवेट वाले दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको सरकारी कॉलेज लेना है, ज्यादा मेहनत करना, ज्यादा स्कोर करना, नब्बे नंबर लाना है, पचासी नंबर लाना है, पंचानवे नंबर लाना है, तो रीजनिंग को नहीं, आपको बता रहे हैं, आप हिंदी को पकड़िए, मैथ को पकड़िए और जीके जीएस को आप छोड़ नहीं सकते हैं। इसलिए क्योंकि चालीस, पच्चीस, पैंसठ, पांच, सत्तर और बीस, नब्बे, तीन सब्जेक्ट को पकड़िएगा आपका नब्बे नंबर, और मात्र तीस नंबर बच गया यहाँ पर, जिसको आपको पढ़ेंगे भी नहीं फिर भी दस क्वेश्चन सही हो जाएगा, सरकारी कॉलेज आपको मिल जाएगा। लेकिन हाँ, थोड़ा सा हार्ड होगा, जीके जीएस करंट अफेयर्स के साथ आपको चालीस क्वेश्चन, फिर मैथ को कवर करने के लिए पच्चीस क्वेश्चन, फिर हिंदी को कवर करने के लिए पच्चीस क्वेश्चन, थोड़ा सा टफ जरूर होगा, लेकिन सरकारी कॉलेज चाहेंगे तो टफ तो काम करना ही पड़ेगा। आप कितना रुपया बचा रहे हैं, डेढ़ लाख में से आपका मात्र बीस हजार रुपया लग रहा है, एक लाख तीस हजार रुपया बचा रहे हैं तो एक लाख तीस हजार का आप कोई और काम कर लीजिएगा, फोन खरीद लीजिएगा, लैपटॉप खरीद लीजिएगा, है ना, और बढ़िया सा कपड़ा खरीद लीजिएगा, लेकिन मेहनत कर दीजिए उतना यहाँ पे, तो ये और ज्यादा अच्छा है। अगर इस तरह सोचते हैं तो घर में बोल सकते हैं आप कि ठीक है, हम तुम्हारा पैसा बचा दे रहे हैं, डेढ़ लाख में मात्र बीस हजार होगा, लेकिन एक लाख तीस हजार तो हमको दे देना, हम उससे अपना थोड़ा सा भौतिक जीवन का सुख ले लेंगे, है ना, कुछ कुछ खरीद लेंगे।
तो ये आपका हो जाएगा काम। और जिनका डेढ़ लाख लग रहा है तो ये सब उनका शौक त्याग हो जाएगा, डेढ़ लाख सीधे आप दीजिए क्योंकि आप प्राइवेट कॉलेज चुने हैं। तो इस तरह से भी आप सोच सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा आपका कि जो भी करना होगा वो इसी में गेम खेलना होगा आपको। ये गेम होगा कैसा कि ज्यादा स्कोर के लिए हमको टफ सब्जेक्ट चुनना है और कम स्कोर के लिए प्राइवेट जाने के लिए आपका चालीस पैंतालीस नंबर पचास नंबर भी आता है तो आपको अच्छा कॉलेज आपके चॉइस का दूसरा तीसरा नंबर का कॉलेज मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो हम इस तरह से आपको समझा रहे हैं ताकि आप हर एक पहलू को समझें। और इस वीडियो को देखने वाले जितने भी लोग हैं, अब वो अलग अलग कैटेगरी के अलग अलग मतलब होगा ना, लेवल भी सबका अलग अलग होगा, कोई बहुत ज्यादा पढ़े लिखे होंगे, कोई किन्हीं का कुछ भी पता नहीं होगा, सिलेबस का भी ज्ञान नहीं होगा, तो हर तरह के, तो अपने अनुसार आप ढालिए कि आपके लिए हम क्या सही बोले हैं और किस बात को आपको फॉलो करना चाहिए, ठीक है। इस बात के लिए आप एक लाइक जरूर करिए नीचे, क्योंकि आपको समझ में आ रहा है। लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब इसलिए ताकि नेक्स्ट वीडियो जो भी आएगा सबसे पहले आपके पास पहुंच पाएगा, और शेयर भी कर दीजिएगा लोगों में ताकि उनको भी बेहतरीन समझ में आ जाएगा, कोई कोई दिक्कत नहीं है। तो ये फॉर्मूला आप लोग समझ गए तीन का। अब ये थोड़ा सा हम एग्जाम पैटर्न समझाते हैं। 120 क्वेश्चन तो आएगा आपका, 120 मार्क्स के लिए आएगा, दो घंटा 30 मिनट का समय दिया जाएगा, यानी कि अढ़ाई घंटा का समय आपको मिलेगा। कितना क्वेश्चन के लिए? 120 क्वेश्चन के लिए 150 मिनट का समय 120 क्वेश्चन के लिए, एक मिनट से ज्यादा का समय एक क्वेश्चन पे आपको दिया जा रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा है। आप आराम से क्वेश्चन को पढ़ के, दो बार पढ़ के समझ करके उत्तर दीजिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं आ रहा है। समझ गए इस बात को? ये बढ़िया है डीएलएड के एग्जाम में, एंट्रेंस एग्जाम में, क्योंकि आपको बताया है कि कॉलेज को भी जरूरत है स्टूडेंट का। आप नहीं पास करेंगे, नहीं जाएंगे तो कॉलेज बैठ करके क्या करेगा वहां, टीचर क्या करेंगे वहां का, है ना, पढ़ाना है उनको भी, तो एडमिशन लेना जरूरी है। निगेटिव मार्किंग नहीं है आपका, एग्जाम मोड होगा ऑनलाइन, यानी कि ऑनलाइन एग्जाम ले लिया जाएगा, जो भी एग्जाम होगा ऑनलाइन होगा। सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आएंगे, मतलब सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं आने वाले, ऑब्जेक्टिव आएंगे, जहां पे चार ऑप्शन आपको मिलने वाला है, उसमें से कोई एक ऑप्शन सही होगा जिसको रंगना है आपको और आगे बढ़ना है। रंगना में है मतलब टिक लगाना है, माउस रहेगा आपके हाथ में, ऑनलाइन एग्जाम है। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में एग्जाम होगा। एग्जाम का जो पैटर्न होगा ये समझ गए, लेकिन आपके डीएलएड फॉर्म भरने से लेकर के क्या प्रक्रिया होगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, सबसे पहले फॉर्म भरा लिया जाएगा, उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम इस सिलेबस पर होगा, एंट्रेंस एग्जाम का रिजल्ट आएगा, उसके बाद काउंसलिंग होगा, यानी कि वैसे लड़के को अलग किया जाएगा जो सरकारी वाले हैं, जो प्राइवेट वाले हैं अलग किया जाएगा, मतलब सबको अलग अलग कॉलेज मिल जाएगा अपना, और दो साल का कोर्स आप वहां पे करेंगे। उसके बाद जब कोर्स के बाद डिग्री आपको मिलेगा तब आप सीटेट या टेट या एसटेट क्वालिफाई करेंगे, फिर जाकर के बीपीएससी के एग्जाम में बैठेंगे, तब जाकर सेलेक्ट हो पाएंगे आप टीचर के लिए। कौन सा टीचर बनेंगे? तो one two five, one two five का आप सरकारी शिक्षक बनेंगे, याद रखिएगा सरकारी शिक्षक। अगर आप ग्रेजुएशन कर लिए हैं तो सिक्स टू एट का भी बन सकते हैं शिक्षक, कोई दिक्कत नहीं डीएलएड करने के बाद, ठीक है। तो एक से लेकर के आठ तक का दरवाजा खुल जाता है आपके लिए, अगर आप एंट्रेंस एग्जाम में पास करते हैं तो आगे बढ़ते रहते हैं तो ठीक है। तो प्राइवेट कॉलेज कैसे मिलेगा ये भी समझा दिए, ये भी समझा दिए कि आपका एग्जाम पैटर्न सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। तो ये जो 2024-26 का सेशन है इसमें बहुत सारे लोग जाने वाले हैं, तो आप लोग के लिए बेस्ट ऑफ लक है, लेकिन तैयारी थोड़ा बढ़िया करिए, हो सके सरकारी मिल जाएगा तो पैसा बच जाएगा, और पैसा कैसे इस्तेमाल करना है वो भी आपको बता दिए। अब बात करते हैं कि नंबरिंग पे थोड़ा सा कंफ्यूजन क्या होता है कि जो डल स्टूडेंट होते हैं जिनका नंबर थोड़ा सा कम आएगा, अब किन्हीं का नंबर तो 35 नंबर 30 नंबर भी आएगा, लेकिन नॉर्मल स्टूडेंट जो है 60 से 65 जब लाएंगे तो वो सोचेंगे कि ठीक है मेरा प्राइवेट तो कम से कम कंफर्म हो गया, जो फर्स्ट चॉइस में दिए थे वो हमको मिल गया कॉलेज, ठीक है, आप अपने नजदीकी कॉलेज के हिसाब से। दूसरा जो होंगे जो 70 से 80 या 85 नंबर लाएंगे वो ये सोच में रहेंगे कि मेरा जो है सरकारी मिल जाता हमको, अगर सरकारी नहीं मिलेगा तो प्राइवेट मिलेगा, मतलब ये टेंशन में थोड़ा सा रहेंगे कि हो सकता है हमको सरकारी मिल जाए या प्राइवेट मिल जाए, सरकारी मिल जाए। अगर सरकारी नहीं मिला तो इतना नंबर लाने का क्या फायदा, फिर तो मेरा साठ नंबर ही आता, पचास नंबर ही आता, वही सही था। और जिनका अस्सी पंचानवे नंबर है, अस्सी से लेकर पंचानवे सौ नंबर है जिनका, वो तो कंफर्म है कि हमको सरकारी कॉलेज कोई ना कोई मिल ही जाएगा। तो मतलब देख रहे हैं आप कि ये दोनों टेंशन फ्री हैं कि चलो कम आया, चलो ज्यादा आया, ये टेंशन में है कम में आया कि ज्यादा आया हमको पता ही नहीं चल रहा है। तो मेहनत ऐसा करिए कि या तो इससे पार हो जाइए नहीं तो इससे पीछे हो जाइए, ठीक है, दोनों सेफ है। बिहार डी.एल.एड के एग्जाम में आपको बता रहे हैं इस तरह से नंबरिंग का। और बाकी सब्जेक्ट का अगर बात करें तो सामान्य हिंदी से क्वेश्चन आना आपको बताया, अर्थमेटिक से क्वेश्चन आएगा, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी विविध को मिलाकर के आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी भी इसमें आएगा, साइंस है तो, और जनरल इंग्लिश आपका ग्रामर पूछा जाएगा, ट्रांसलेशन होगा वहाँ पे आपका, सिनोनिम एंटोनिम हो सकता है आपका, फिलिंग द ब्लैंक्स होगा, है ना, ये सब क्वेश्चन आएगा। और मतलब नाउन प्रोनाउन से भी क्वेश्चन आ सकता है, ग्रामर में जो भी होता है, रीजनिंग से भी क्वेश्चन आएगा। तो नंबरिंग पे ध्यान दीजिएगा, जैसे हम बताएं, जो तरीका हम बताएं, अगर सरकारी कॉलेज चाहते हैं तो टफ सब्जेक्ट चूज करिए, और प्राइवेट कॉलेज चाहते हैं तो नॉर्मल इजी इजी तीन तो तीन, तीन सब्जेक्ट जो इसमें है उसको चूज करिए, आराम से आपका कॉलेज मिल जाएगा और आप डीएलएड में एडमिशन ले पाएंगे, कहीं भी कोई टेंशन नहीं। और पढ़ना स्टार्ट करिए, तरीके को देखिए, अगर समझ में नहीं आया वीडियो फिर से देखिए, वीडियो फ्री में आपके पास अवेलेबल है यूट्यूब पे, कोई दिक्कत ही नहीं है। आराम से आप फिर से इस वीडियो को देखिए, समझिए। और भी वीडियो से बन चुका है, उसका लिंक आपको यहाँ पे आ रहा होगा, इस, इसमें जाइए, इस प्लेलिस्ट में हर चीज बताया, कितना पैसा कैसे लगता है, डीएलएड करना जरूरी है आपके लिए कि नहीं है, आपको डीएलएड करना चाहिए कि बीएड करना चाहिए, सब तरह का वीडियो बना हुआ, कोई दिक्कत नहीं है, जाकर के आप चेकआउट करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी तक बने रहने के लिए, देखने के लिए धन्यवाद। शेयर जरूर कर दिए लोगों में। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।